हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 9th Science का चैप्टर नंबर 3, जिसका नाम है Current Electricity. आज हम इसका लेक्चर 1 करेंगे, जिसमें मैं आपको इसके बेसिक कॉन्सेप्ट जो है वो सिखा दूंगा। अगर आपने इसके पहले के Science के वीडियोस नहीं देखे और आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आई के बाजू में एक लिंक आएगा, उस पर क्लिक कीजिए, आपको Science की प्लेलिस्ट मिल जाएगी 9th स्टैंडर्ड की, वहां पे आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। शुरू करते हैं। तो पहले चैप्टर में दिया है ऑल अराउंड अस, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी हमारे हर तरफ हमको दिखती है। It is of utmost importance in the modern world. आप इसके बिना लाइफ इमेजिन ही नहीं कर सकते। जो भी कुछ आप कर रहे हो वो बिना इलेक्ट्रिसिटी नहीं चल सकता। आप ये वीडियो अभी मोबाइल पे देख रहे हो, आपका मोबाइल बिना इलेक्ट्रिसिटी चल सकता है क्या? आप चार्ज नहीं करोगे तो आपका फोन बंद हो जाएगा। अगर आप लैपटॉप पे देख रहे हो तो आपको पता है कि लैपटॉप में भी बैटरीज लगी है, बैटरीज में भी इलेक्ट्रिसिटी होती है, फोन में भी होती है, ठीक है। We depend on it for almost everything in our day to day life. In order to avoid the inconvenience faced due to failure of power supply, hospitals, banks, offices, private institutions make alternative arrangements with help of generators. अगर आपके यहाँ पे ऐसा है कि लाइट बहुत जाती है तो आपने इन्वर्टर का नाम सुना होगा, या फिर ये जो जनरेटर यहाँ पे दिया हुआ है, जनरेटर जिसमें हम लोग फ्यूल भरते हैं, डीजल वगैरह डालते हैं, तो वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। हॉस्पिटल्स वगैरह में ये होना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि पेशेंट्स जो वेंटिलेटर्स वगैरह पे होते हैं, अगर हॉस्पिटल की लाइट चली गई तो वेंटिलेटर बंद हो जाएंगे, इसलिए हॉस्पिटल में लाइट होनी ही चाहिए। इसके लिए उनके पास इमरजेंसी अरेंजमेंट्स होते हैं कि अगर लाइट चली गई तो वो जनरेटर से इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं। बैंक में भी ऐसे ही होता है, उनके सारे सर्वर्स हैं, कंप्यूटर्स हैं, वो सब कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर वो बंद हो गए तो उनका जो काम करना है, फंक्शन जो है वो बंद हो जाएगा, लोग अपने पैसे यहाँ से वहाँ ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे। इसलिए बैंक्स भी हमेशा इमरजेंसी पावर अरेंज करके रखती है। वैसे ही बहुत सारे अलग-अलग ऑफिसेज हैं, प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं, जहाँ पे शेयर मार्केट ट्रेडिंग होती है, वो लोग भी जनरेटर हमेशा रेडी रखते हैं। Electricity is used for running electric furnaces, electric motors and several other instruments used in industries. ये फर्नेस वगैरह माइनिंग ऑपरेशन है उसमें यूज होती है। इलेक्ट्रिक मोटर्स तो आपने हर जगह देखी होगी, कोई भी इंडस्ट्री में जाके देख लीजिए, जो भी चीज़ें घूम रही है या फिर कोई फंक्शन बार-बार रिपीट हो रहा है तो वो इलेक्ट्रिक मोटर के जरिए होता है। आपके घर में भी आप इलेक्ट्रिक मोटर देखते हो, वॉशिंग मशीन है या फिर ब्लेंडर है, मिक्सर ग्राइंडर है, उसमें भी इलेक्ट्रिक मोटर होती है। Domestic appliances like the fridge, electric oven, mixer, fans, washing machine, ये सब चीज़ों में हमको इलेक्ट्रिसिटी लगती है। अगर इलेक्ट्रिसिटी ना हो तो ये सारे अप्लायंसेस बंद हो जाएंगे। Not only human beings but some animals also use electricity. तो ये इलेक्ट्रिसिटी चार्जिंग प्लग में डाल के नहीं यूज करते हैं। कुछ फिशेज होती हैं, ईल्स करके एक फिश होती है, डिस्कवरी या नेशनल ज्योग्राफिक पे आपने इसका वीडियो कहीं पे देखा होगा। ये इलेक्ट्रिसिटी से अपने प्रे को पकड़ती है। प्रे मतलब जिसको ये खाते हैं, जिसको हंट करते हैं, और सेल्फ डिफेंस, इसके आसपास कोई आ जाए तो ये एक बहुत ही जोरदार झटका देते हैं जिससे जो उनको खाने आए हैं वो भाग जाए। ये अपने प्रे जिसको ये खाते हैं, हंट कैसे करते हैं, ये उसके बाजू में जाके उसको एक बहुत जोरदार करंट देते हैं और वो करंट से जो सामने वाला एनिमल हो जिसको ये खाते हैं वो एकदम शॉक में आ जाता है, फिर ये उसको खा जाते हैं।
The lightning that strikes the earth is an excellent example of natural flow of electricity. बिजली होती है ना बारिश के पहले, that is nothing but electricity, और वहां पे ऊपर कोई चार्जिंग प्लग नहीं है, नेचुरल फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है वो, ठीक है। What if you could collect and store this electricity? कितना सही हो जाएगा ना अगर बिजली से इलेक्ट्रिसिटी स्टोर करके आप यूज कर सकते हैं तो आपके घर के इलेक्ट्रिसिटी के बिल ही नहीं आएंगे, दिन भर एसी चलाओ। You must have seen a waterfall, which way does the water flow? अभी ज्यादा दिमाग लगा के ऐसे मत बोलो कि अरे लोनावला मुंबई पुणे रास्ते पे वाटरफॉल तो उल्टे भी जाते हैं, वो हवा के कारण जाते हैं। जनरली वाटरफॉल कैसे होते हैं, ऊपर से पानी नीचे गिरता है, ठीक है, हमेशा ऊपर से ही नीचे गिरता है, नीचे से ऊपर नहीं जाता वाटरफॉल में, ठीक है। वो लोनावला वगैरह में दिखता है बिकॉज वहां पे बहुत हवा आती है और पानी जब नीचे गिरता होता है तो हवा से पानी को धक्का लगता है और पानी ऊपर चला जाता है। बट जनरली वो वाटरफॉल में भी पानी ऊपर से नीचे गिरने की कोशिश ही करता है। For the generation of electricity, water is released from a dam at a higher level and because of gravity it falls to a lower level. Work energy में हमने देखा था ना कि पानी जब हायर लेवल पे होता है तो उसमें पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड होती है, फिर जब आप उसको नीचे लेके जाते हो तो क्या होता है, उसमें मोशन आ जाता है, काइनेटिक एनर्जी आती है और वो काइनेटिक एनर्जी से यहाँ पे ऐसे टर्बाइंस लगे होते हैं, वो टर्बाइंस घूमने लगते हैं और वो घूमते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। तो यहाँ पे इन्होंने सिर्फ डैम का एग्जाम्पल दिया, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। ऐसे बहुत सारे वेज है जिससे आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हो, न्यूक्लियर पावर से कर सकते हो, फिर आप थर्मल पावर से कर सकते हो, बट यहाँ पे सिर्फ इन्होंने डैम का एग्जाम्पल दिया है। Thus, as we know, the direction of flow of water between two points, it depends on the level of the two points. अगर यहाँ पे पानी भरा पड़ा है, ठीक है, ये माउंटेन है और यहाँ पे एक और माउंटेन है, ये पानी बिना कोई एफर्ट के इसके ऊपर तक जा सकता है क्या? नहीं जा सकता। लेकिन ये माउंटेन के नीचे अगर मुझे पानी यहाँ पे लाना है तो मुझे सिर्फ यहाँ पे टैप खोलना है, पानी सीधा ऑटोमेटिकली नीचे आ जाएगा। तो लेवल पे डिपेंड करता है। देखो ये लेवल और ये लेवल के बीच में पॉसिबल है बिकॉज ये लेवल ऊपर है, ये लेवल नीचे है, तो यहाँ से यहाँ पानी आ सकता है। लेकिन अगर मैं ये लेवल देखूं तो यहाँ से यहाँ नहीं जा सकता बिकॉज ये इससे ऊपर है, पानी अपने आप ऊपर नहीं जाएगा, इलेक्ट्रिक मोटर लगा के या कुछ लगा के धक्का मारना पड़ेगा। बट जब ये लेवल से नीचे आना है तो पानी को सिर्फ आप ऑन कर देंगे और नीचे आना शुरू हो जाएगा, ठीक है, जैसे वाटरफॉल में होता है। Potential and potential difference. Two plastic bottles, rubber tube, clamp, water, ये सब आप करेंगे तो नहीं, बट यहाँ पे एग्जाम्पल देख लो। जब आप ऐसे दो बॉटल्स रखते हो और इसमें बीच में रबर ट्यूब है और उसके ऊपर आपने क्लैंप लगाया, आपने बंद रखा है, ठीक है, जब आप ये क्लैंप खोल देंगे तो क्या होगा, पानी का फ्लो होगा। कहां से कहां, यहां से यहां जाएगा क्या? नहीं जाएगा। क्यों? बिकॉज ये पानी नीचे है, ये ऊपर है। नीचे से ऊपर जाना है तो मोटर लगेगी, लेकिन ये ऊपर वाला पानी नीचे आ सकता है। कब तक नीचे आएगा?
जब तक ये दोनों बॉटल में लेवल सेम ना हो जाए, ठीक है। और कोई यहाँ पे दूसरा कोई मस्ती नहीं कर रहा, क्लैंप बंद नहीं है, तो ये पानी नीचे आता रहेगा जब तक यहाँ का लेवल और यहाँ का लेवल सेम ना हो जाए, क्योंकि बाद में पोटेंशियल दोनों का सेम हो जाएगा, लेवल सेम हो गया तो फ्लो होना बंद हो जाता है। आप ये इजीली घर पे एक्सपेरिमेंट ट्राई कर सकते हो। अगर आपके पास ऐसे बीकर्स या बॉटल्स नहीं है तो दो ग्लास ले लो, ठीक है, और दो ग्लास में एक पतला सा पाइप कनेक्ट करके ऐसे आप उसमें से यहाँ पे से थोड़ा पानी खींच के फिर ये पाइप इसमें डाल देना, ठीक है। पहले आपको मुंह से थोड़ा पानी खींच कर फिर इसमें डाल देंगे ग्लास, तो ऑटोमेटिकली पानी सब इसमें आ जाएगा। ओके, ट्राई करोगे तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। जैसे ये पानी फ्लो होता है वैसे ही जब इलेक्ट्रिसिटी की बात करते हैं तो हम लोग ये लेवल को बोलते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल समझाने के लिए आपको ये एक्सपेरिमेंट दिखाया गया था, क्योंकि वायर के अंदर जब करंट फ्लो होता है वो आप देख नहीं सकते, करेक्ट। आपके सामने वायर है मोबाइल का, आपने चार्जर लगाया, फोन में कनेक्ट किया, आपको करंट दिख रहा है क्या कहीं पे? लगेगा करंट तो फील होगा आपको, लेकिन आपको करंट दिखेगा नहीं। लेकिन पानी में आपको एकदम क्लियरली समझ में आएगा जब पानी यहाँ से यहाँ फ्लो होगा तब, इसलिए आपको एग्जाम्पल दिया। ओके, तो ये जो लेवल होता है इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। ओके, अब यहाँ पे वर्ड समझो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। पोटेंशियल मतलब यहाँ पे देख लो कि यहाँ पे ये एक ही होता, सपोज यही बॉटल होती है और ये है ही नहीं, तो पानी एक जगह ही पड़ा रहेगा। सपोज ये बॉटल नहीं है और ये बॉटल है तो भी पानी एक जगह ही पड़ा रहेगा। इसमें ये दोनों लगाया तब पानी का फ्लो आया। ये क्यों ऐसा हो रहा है? बिकॉज दोनों के पोटेंशियल के बीच में डिफरेंस है। अगर ये स्टूल पे नहीं रखा और सेम हाइट पे रख दिया और दोनों में पानी सेम हाइट पे है तो भी पानी फ्लो नहीं होगा एक दूसरे के अंदर। इसीलिए खाली पोटेंशियल होने का कोई फायदा नहीं है, दो पोटेंशियल के बीच में डिफरेंस होना चाहिए। इसलिए हमेशा हमको पोटेंशियल डिफरेंस ही काम आता है। अगर पोटेंशियल डिफरेंस है तो ही फ्लो होगा, नहीं तो फ्लो होगा नहीं। ओके, पानी ले लो या इलेक्ट्रिक करंट ले लो, पोटेंशियल डिफरेंस होना जरूरी है। खाली पोटेंशियल होगा मतलब ये बॉटल का आप माउंट एवरेस्ट पे भी रख लो, ठीक है, माउंट एवरेस्ट पे भी रख दिया तो अगर इसको आपने दूसरे बॉटल के साथ कनेक्ट नहीं किया जो इससे नीचे है तो फ्लो तो जाने ही नहीं वाला, हाइट से कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस होगा तो ही वो फ्लो करेगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर है। पोटेंशियल डिफरेंस आया तो ही करंट फ्लो करेगा, नहीं तो करंट फ्लो नहीं करेगा। अब यहाँ पे बहुत ही कंफ्यूजिंग एक पैराग्राफ दिया हुआ है, पढ़ के ज़्यादा टेंशन मत लो। ये क्या एक्सप्लेन कर रहा है कि यहाँ पे लेट्स से मैंने एक हाई इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वाला ए रख दिया और ये बी जो है वो लो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है। पानी में तो हम क्या करते थे, वाटर लेवल ऊपर रखते थे, नीचे रखते थे। जब इलेक्ट्रिक करंट की बात करते हैं तो ऊपर नीचे नहीं होता, ठीक है, उसके अंदर एक, एक प्रॉपर्टी होती है जिससे हमको पता चलता है कि उसका पोटेंशियल ज़्यादा है। तो हमने ए रखा, बी रखा, वाटर लेवल के जैसा इसका लेवल मत देखोगे अरे सेम है तो कुछ नहीं होगा, वो बोल रहा है ना कि इसका हायर पोटेंशियल है तो हायर, इसका लोअर है। तो जब ऐसे आप दो चीज़ कनेक्ट करते हो तो क्या होता है, यहाँ पे हायर है, लेट्स से यहाँ पे आप समझ लो हो रहा है प्लस फाइव और यहाँ पे है प्लस टू, ठीक है, टू है यहाँ पे, ये फाइव देखो टू से हायर है ना, मतलब क्या हुआ कि ये फाइव हायर है, ये टू लोअर है, दोनों को कंपेयर करेंगे तब तो क्या होगा, दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस आ गया और इलेक्ट्रॉन्स जो है यहाँ पे जो नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो यहाँ से यहाँ फ्लो करेंगे। क्यों? बिकॉज इलेक्ट्रॉन हमेशा नेगेटिव होते हैं और नेगेटिव किसको अट्रैक्ट होता है? पॉजिटिव को। तो यहाँ पे पॉजिटिव है ना, तो उसके पास जाएगा। ओके, अगर मैंने यहाँ पे प्लस फाइव पोटेंशियल रखा और यहाँ पे भी प्लस फाइव रखा तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या हुआ? दोनों में देखो सेम है ना, तो पोटेंशियल डिफरेंस आ गया जीरो। ठीक है, कुछ भी नहीं होगा। It is like connecting two water tanks on the same level. अगर यहाँ पे पाइप लगा दिया ऐसे तो पानी बिल्कुल भी फ्लो नहीं होगा, दोनों में पानी का लेवल सेम रखा है। वैसे ही अगर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल भी सेम रखा तो फ्लो नहीं होगा, लेकिन अगर हाई रखा और लो रखा, दो अलग अलग रखा, तो लो से हाई जो है वो इलेक्ट्रॉन्स जाएँगे। पता है ना, चार्ज पार्टिकल्स होते हैं, नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स को हम लोग इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं। और ये कब तक फ्लो चलता रहेगा? जब तक दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस जीरो ना बन जाए। मतलब अगर मैंने यहाँ पे फाइव लिया और यहाँ पे थ्री लिया या यहाँ पे टू लिया, तो टू से फाइव होता रहेगा, आगे बढ़ता जाएगा, आगे बढ़ता जाएगा, जब तक दोनों का लेवल सेम ना हो जाए। ठीक है, हो सकता है दोनों थ्री हो गए या दोनों थ्री पॉइंट फाइव हो गए, फिर फ्लो बंद हो जाएगा। जैसे पानी आपने इधर और इधर ऐसे पाइप कनेक्ट किया तो ये कब तक फ्लो चलता रहेगा? जब दोनों का लेवल सेम हो जाए या फिर इसमें पानी खत्म हो जाए। ठीक है, दोनों में से एक टाइम पे खत्म हो जाएगा ना पानी, तो वैसे ही करंट में भी है। Potential difference of a cell. अब ये सारी जो बातें थी ना, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए थी कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, लेवल क्या होता है। ठीक है, नहीं समझ में आ रहा ज़्यादा टेंशन मत लो, जो मेन पार्ट है ना पूरे चैप्टर का वो अब शुरू होता है। Potential difference of a cell. Potential difference क्या होता है सेल का? Difference in potential between the positive and negative terminals of a cell is the potential difference of that cell. ये पोटेंशियल डिफरेंस का डेफिनेशन है। ठीक है, ये पोटेंशियल डिफरेंस क्यों होता है भाई? अगर आप एक छोटा सा पेंसिल सेल हाथ में ले लो, ठीक है, पेंसिल सेल होता है ना, रिमोट के अंदर लगाते हैं आप टीवी के, वो पेंसिल सेल में आप देखेंगे तो ऊपर प्लस और माइनस मार्किंग्स होगी। प्लस और माइनस मार्किंग क्यों है? क्योंकि एक जगह हायर पोटेंशियल है, एक जगह लोअर पोटेंशियल है, इसलिए दोनों के बीच में क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस है। इसलिए तो जब आप वो बैटरी या सेल रिमोट में डालते हो तो रिमोट चलता है। क्यों चलता है? बिकॉज वो सेल रिमोट को करंट देता है। वो करंट क्यों होता है? बिकॉज इसमें पोटेंशियल डिफरेंस है। फिर थोड़े टाइम बाद, तीन चार महीने बाद, छह महीने बाद, अगर आप बहुत ज़्यादा रिमोट यूज करते हो तो एक दो महीने बाद वो बैटरी खत्म हो जाती है, क्योंकि इसके अंदर वो एनर्जी जो थी, जो पोटेंशियल डिफरेंस बना रही थी, वो खत्म हो गई। ठीक है, इसलिए रिमोट चलना बंद हो जाता है। तो आप क्या करते हैं, आप नया सेल डालते हैं। क्यों? क्योंकि नए सेल में कंपनी क्या करती है, कंपनी फिर से आपको ऐसे बना के देती है बैटरी कि एक जगह हायर पोटेंशियल हो, एक जगह लोअर पोटेंशियल हो। फिर आप जब यूज करते हैं ना, तब आप उसका जो पोटेंशियल डिफरेंस है यूज कर करके कर करके जीरो हो जाता है, इसलिए वो काम करना बंद कर देता है। ओके, Potential difference is caused by chemical reactions occurring inside the cell. आपने काफी बार देखा होगा कि कई बार बैटरीज है ना ब्लास्ट हो जाती, ब्लास्ट हो जाती है और धुआँ निकलने लगता है, या फिर ब्लैक, आपने से पेंसिल सेल में भी शायद देखा हो, यहाँ पे से ब्लैक ब्लैक ऐसे लिक्विड निकलने लगता है। वो क्यों होता है? बिकॉज उसके अंदर एक केमिकल है और वो केमिकल से केमिकल रिएक्शन हो रहा है, जिसके कारण वो पोटेंशियल डिफरेंस होता है। अंदर कुछ काम चल रहा है, ऐसा नहीं है कि मेटल का एक छोटा सा आपको एक पीस दे दिया और उसको बोल दिया अरे ये बैटरी है। कोई भी मेटल का टुकड़ा आप रिमोट में डालोगे तो चलेगा क्या? नहीं, सेल खरीदना पड़ता है ना बाहर से। वो सेल में कंपनीज जो है वो सेल कैसे बनाती है, उसके अंदर केमिकल्स डालती है जिससे अंदर एनर्जी जनरेट होती है और प्लस माइनस ऊपर पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होता है, और वो पोटेंशियल डिफरेंस से इलेक्ट्रिक करंट आता है जिससे आपके डिवाइसेस चलते हैं। The potential difference sets the electrons in motion and results in the flow of electricity through a conducting wire connected to the ends of the cell. ये इलेक्ट्रॉन्स इन मोशन, ये सब जो कंफ्यूजिंग जो आपको लग रहा है ना, ये इलेक्ट्रिक करंट होता क्या है? इलेक्ट्रिक करंट जो होता है वायर में वो इलेक्ट्रॉन्स के कारण होता है, ठीक है। तो जब भी आप पोटेंशियल डिफरेंस लगाएँगे ना कोई भी बैटरी का या कोई भी एक एनर्जी सोर्स का, तो वो क्या करता है, वो इलेक्ट्रॉन्स को एक मोशन में सेट कर देता है और उससे एक इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो शुरू हो जाता है। कंडक्टिंग वायर मतलब क्या? वायर जो होते हैं कॉपर के, एल्यूमिनियम के, वो सारे कंडक्ट करते हैं। लेकिन अगर आप प्लास्टिक का वायर लेंगे, ऐसे मत सोचो सब वायर के ऊपर ग्रीन रेड कलर का प्लास्टिक होता है जिसको इंसुलेशन बोलते हैं, वो ऊपर प्लास्टिक होता है ताकि जब आप टच करें तो आपको करंट ना लगे। अंदर तो मेटल ही होता है, कॉपर होगा या एल्यूमिनियम होगा, ओके। तो जो वायर होता है ना कॉपर एल्यूमिनियम का, उसको बोलते हैं कंडक्टिंग वायर, क्योंकि वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। अगर आपने यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का करंट फ्लो रहा है और वायर आपने यहाँ पे लगा दिया, तो ये वायर के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी आएगी और इधर तक आ जाएगी। जैसे आप चार्जिंग का केबल लगाते हो मोबाइल में, तो आप चार्जिंग का केबल क्या करते हो, पोर्ट में ऐसे जो पोर्ट होता है 3 पिन का, उसमें आप कनेक्ट करते हो, फिर वो वायर क्या करते हो, वायर आपके फ़ोन में कनेक्ट करते हो और फ़ोन चार्ज होने लगता है। क्यों? बिकॉज ये प्लग में इलेक्ट्रिसिटी थी, वो इलेक्ट्रिसिटी ये वायर के थ्रू, कंडक्टिंग वायर के थ्रू आपके मोबाइल में घुस गई और आपका मोबाइल चार्ज होने लगा। Okay, the amount of work done to carry a unit positive charge from point A to point B is called the electric potential difference between the two points. अब डिफाइन करने के लिए कि पोटेंशियल डिफरेंस होता क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस डिफाइन किया जाता है। देखो, जब भी आपको ये वायर के थ्रू एक चार्ज पॉइंट ए से पॉइंट बी तक लेके जाना है, वो चार्ज फ्री में तो जाएगा नहीं, वो चार्ज को यहाँ से यहाँ तक धक्का मारने के लिए कुछ काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो amount of work done to carry a unit positive charge, ये चार्ज जो इसका वैल्यू अगर 1 है, यूनिट मतलब 1 ना, जो काम किया जाएगा ये 1 यूनिट के पॉजिटिव चार्ज को ए से बी तक लेके जाने में, उसको बोलेंगे हम लोग electric potential difference between the two points. Okay, तो potential difference between the two points क्या होगा? The work done to transfer the total charge. ठीक है, पूरा वर्क डन और टोटल चार्ज कितना ट्रांसफर हुआ उससे आपको पता चल जाएगा कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या है। तो अगर मैं पोटेंशियल डिफरेंस को वी से डिनोट करूं, हम लोग हमेशा पोटेंशियल डिफरेंस को वी से डिनोट करेंगे बिकॉज वी का मतलब होता है वोल्ट। ठीक है, वोल्ट करके एक साइंटिस्ट था, आपको पीछे दिया भी है यहाँ पे, Italian scientist Alessandro Volta constructed the first electric cell, और इसने ये इतना बड़ा काम किया, इसलिए इसको रिस्पेक्ट करने के लिए, इसके ऑनर में पोटेंशियल डिफरेंस का जो यूनिट है उसको नाम दे दिया वोल्ट। अगर आपने भी कुछ डिस्कवर किया और लेट्स से आपका सरनेम है पांडे, तो हो सकता है आपके ऑनर में भी यूनिट का नाम दे दिया जाए पांडा, है ना, पॉसिबल है ना, तो करो कुछ डिस्कवर। चलो अब ये हमने सीख लिया कि पोटेंशियल डिफरेंस को वी से डिनोट करते हैं, वर्क डन तो हमको पता है डब्ल्यू से होता है, और ये जो चार्ज है ना, चार्ज को हमेशा क्यू से डिनोट करते हैं। अभी नहीं, टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ आगे जाके इंजीनियरिंग में हमेशा ये ही लेटर्स यूज किए जाएंगे उनको डिनोट करने के लिए। अगर मुझे इसका यूनिट निकालना है तो यूनिट कैसे निकालूंगा? मैंने आपको lawsofmotion and work energy में भी बताया था कि जब भी यूनिट निकालना हो ना तो हम लोग वन वन वैल्यूज ले लेते हैं। तो ये जो वर्क डन है, वर्क डन अगर वन जूल हो, ठीक है, जूल होता है ना वर्क का यूनिट, तो वर्क डन के जगह पे वन जूल डाल दिया जे, और ये जो चार्ज है इसका यूनिट होता है कूलम, ठीक है, C O U L O M B, इसको बोलते हैं कूलम। बी को प्रोनाउंस नहीं करते हैं, लेकिन आप कर दो तो भी प्रोनाउंसिएशन के तो मार्क्स मिलने नहीं वाले। कूलम्ब बोलना है तो कूलम भी बोल दो, जनरली कूलम बोलते हैं, ठीक है। तो अगर ये क्यू जो है चार्ज वो वन कूलम है, दोनों वन वन है तो वन, ये देखो मत, ठीक है, इसको कैंसिल कर दो, वन डिवाइड बाय वन क्या आएगा, वन डिवाइड बाय वन आ जाएगा वन, और ये जूल अपॉन कूलम को नया नाम दे दिया वोल्ट। तो इससे डिफाइन हुआ कि unit of potential difference in SI system is volt. क्या होता है volt? One joule upon one coulomb. Okay, tension मत लो, अभी सिर्फ ये फॉर्मूला याद रखो, बस सिर्फ ये फॉर्मूला याद रखो कि वी का फॉर्मूला क्या है, W अपॉन क्यू। ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स का कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करूं क्या? देखो, जब भी कोई एटम होता है, एटम के आसपास इलेक्ट्रॉन्स घूमते रहते हैं, और ऐसा नहीं है कि थोड़ी देर घूमते हैं फिर बंद हो जाते हैं। कोई भी एटम होगा, अगर आप साइंटिस्ट बनते हैं आगे जाके और एटम्स को ऑब्जर्व करते हैं तो आपको दिखेगा कि जो न्यूक्लियस होता है सेंटर में, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो उसके आसपास मंडराते रहते हैं, घूमते रहते हैं कंटिन्यूअसली। कोई पैटर्न होता है घूमने का? हाँ पैटर्न होता है, लेकिन रैंडम पैटर्न होता है।
हर एक एटम देखो ऐसा ये एक एटम है, ऐसे जब आप वायर लेते हैं ऐसा, तो वायर में हजारों करोड़ों ऐसे एटम होते हैं। एटम आप आपकी आंख से देख भी नहीं सकते, आप वायर देख सकते हो ना। तो एक इलेक्ट्रिक वायर बनाने में ऐसे हजारों करोड़ों एटम्स होते हैं। हर एक एटम में देखो यहाँ पे तीन एटम्स बना के दिए उसने, हर एक एटम में उसके खुद के इलेक्ट्रॉन यहाँ वहां घूम रहे होंगे, दिख रहा है सब यहाँ वहां घूम रहे हैं। जैसे ही आपने यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस लगाया, सपोज ये वायर है और आपने एक पोटेंशियल डिफरेंस लगाया, इधर एक वायर कनेक्ट किया बैटरी से और एक इधर वायर कनेक्ट किया बैटरी से, तो ये सारे इलेक्ट्रॉन यहाँ वहां नहीं घूमेंगे, ये एक सिंगल लाइन में एक पैटर्न में घूमने लगेंगे। ऐसा इमेजिन कर लो, अपने चैनल का नाम बैक बेंचर्स है ना, तो बैक बेंचर वाले या जो मस्ती करने वाले बच्चे हों यहाँ वहाँ घूमते रहते हैं क्लास में, लेकिन जैसे ही टीचर आती है, पहले वो ऐसे घूमते रहते हैं, लेकिन जैसे ही टीचर क्लास में आती है तो वो चुपचाप सब लोग लाइन में बैठ जाते हैं, जैसे कि कुछ कर ही नहीं रहे थे। वैसे ही जब एटम्स ऐसे ही पड़े हो तो इधर उधर उसके इलेक्ट्रॉन्स घूमते रहते हैं, लेकिन जैसे ही आपने पोटेंशियल डिफरेंस लगाया इस पे, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस लगाया, टीचर आ गई, तो ये सारे इलेक्ट्रॉन्स एक प्रॉपर वे में घूमने लगते हैं और उसके कारण इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होता है। ठीक है, बेसिक सा एग्जाम्पल है, ये भी आपको अभी काम नहीं आने वाला, लेकिन अगर लॉजिक समझना है ना तो ये लॉजिक है। ठीक है, इसीलिए जो वायर होते हैं ना, वो वायर में ऐसे जो इलेक्ट्रॉन फ्री में घूमने वाले हैं वो होने चाहिए, इनको फ्री इलेक्ट्रॉन्स बोला जाता है क्योंकि यहाँ वहाँ मंडराते रहते हैं। ओके, अगर ये नहीं हो ना तो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो ही नहीं होगा। जैसे आप प्लास्टिक ले लो, अगर प्लास्टिक का वायर लेंगे तो प्लास्टिक में तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते ही नहीं। अगर उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं ही नहीं तो पोटेंशियल डिफरेंस लगाया तो लाइन में कौन जाएगा, कोई जाएगा ही नहीं। और अगर लाइन में नहीं जाएगा तो इलेक्ट्रिक करंट जनरेट ही नहीं होगा। इसलिए प्लास्टिक के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट नहीं जाता। प्लास्टिक ले लो, वुड ले लो, है ना, उसमें कोई फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते ही नहीं है, इसलिए वो कंडक्ट नहीं करते। कंडक्ट मतलब यहां से यहां तक अगर आपको ट्रांसपोर्ट करना है तो ये कंडक्टर होगा, इसके थ्रू कंडक्ट होके जाएगा। तो प्लास्टिक जो है वो कंडक्टर नहीं है, तो यहां से करंट आपने लगाया तो इधर तक वो जाएगा ही नहीं, इसके आगे बढ़ेगा ही नहीं। तो लेट्स से यहाँ पे ए है और यहाँ पे बी है, ये ए से बी तक का प्लास्टिक का टुकड़ा है, इधर आपने वायर लगाया, इधर भी आपने वायर लगाया, तो यहाँ से करंट आया सपोज, लेकिन करंट यहाँ पे आके रुक जाएगा क्योंकि वो ए से बी तक जा ही नहीं पाएगा, बिकॉज ए और बी के बीच में तो प्लास्टिक है। ठीक है, प्लास्टिक तो कंडक्ट नहीं करता करंट को, इसलिए करंट को वो रास्ता ही नहीं देगा। कंडक्ट करना मतलब रास्ता देना, रास्ता कौन देता है करंट को? जो मेटल्स होते हैं जनरली वो अच्छे कंडक्टर्स होते हैं। तो आप एल्यूमिनियम का वायर ले लो, कॉपर का वायर ले लो, बहुत पैसा है आपके पास तो गोल्ड का वायर ले लो, सिल्वर का वायर ले लो, ये सारे कंडक्ट करते हैं। सस्ते में सस्ता और अच्छा सबसे कंडक्टर एल्यूमिनियम होता है, और थोड़े पैसे ज्यादा देंगे तो copper is the best conductor, but copper is a bit expensive. Okay, इसलिए जब भी आप आपका घर बनाएंगे तो देखना इलेक्ट्रिशियन आपको हमेशा बोलेगा अरे सर कॉपर का वायर लगाइए। आपको तो नहीं बोलेगा, आप तो कहाँ घर बना रहे हो, लेकिन आपके पापा को पूछेंगे या मम्मी को पूछेंगे तो वो आपको बताएंगे कि हाँ हमारे घर में कॉपर के वायर लगे, because copper is a very good conductor of electricity. ठीक है, नेक्स्ट करते हैं। तो ये फॉर्मूला याद रखना है आपको।
तो ये साइंटिस्ट के बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। अब यहाँ पे लिखा है very small values of potential difference are expressed in the following units. जब बहुत छोटे नंबर्स होंगे, लेट्स से अगर बहुत कम पोटेंशियल डिफरेंस है ऐसा 0.0003 वोल्ट्स, तो ये 0.0003 बार बार कितनी बार लिखेंगे आप लोग? तो इसका इन लोगों ने एक शॉर्ट फॉर्म निकाला है 1 मिली वोल्ट। अगर 1 मिली वोल्ट वोल्टेज है उसका मतलब है ten raise to minus three volt. Ten raise to minus three का मतलब क्या होता है? Ten raise to minus three का मतलब होता है वन अपॉन नीचे तीन जीरो। ओके, इसको अगर आपको नॉर्मली लिखना है तो आप लिखेंगे ten raise to minus three. तो ये ten raise to minus three क्या है तरीका लिखने का? इसका इसका मतलब zero point zero zero one अगर मुझे लिखना है तो इसका मतलब होता है ten raise to minus three. ये लिखने में ज़्यादा टाइम लगेगा, ये लिखने में कम टाइम लगेगा। आप ज़्यादातर चीज़ें आगे जाके टेन रेज टू के फॉर्म में ही लिखेंगे। अगर बड़ी चीज़ें हैं तो ten raise to positive number होगा, छोटी चीज़ें हैं तो ten raise to minus negative number होगा। ठीक है, तो अगर मिली वोल्ट है जो बहुत ही छोटी वैल्यू है, उसकी वैल्यू क्या होती है? Ten raise to minus three volts. ऐसा मत सोचो कुछ नया है, बचपन से ऐसे यूनिट यूज कर रहे हो। जैसे अगर मुझे मिलीमीटर, देखो मिलीमीटर क्या होता है, एम एम और मीटर के बीच में रिलेशन निकालना है तो सेम रिलेशन है, 1 millimetre is equal to ten raise to minus three metres. ये कैसे आया? देखो 1 मीटर कितना होता है, 1000 मिलीमीटर्स। तो अगर मुझे दोनों जगह 1 चाहिए तो मैं क्या करूंगा, डिवाइड बाय 1000 कर दूंगा। इधर 1 चाहिए तो दोनों जगह नहीं, डिवाइड बाय 1000। ये हो गया 1 अपॉन थाउजेंड। 1 अपॉन थाउजेंड को मैं क्या लिख सकता हूँ, ten raise to minus three, साथ में क्या है मीटर इक्वल टू, यहाँ पे थाउजेंड थाउजेंड कट, 1 मिलीमीटर। तो क्या आया मुझे 1 मिलीमीटर क्या आया, ten raise to minus three metre. वैसे 1 मिली वोल्ट क्या आएगा, ten raise to minus three volts. वैसे ही माइक्रो भी डिफाइन होता है बहुत छोटे वोल्टेजेस के लिए, तो 1 माइक्रो, माइक्रो का यूनिट ऐसा है, देखो यू हम लोग बनाते हैं ना ऐसे यू, तो ऐसे नहीं लिखने का, यू इधर से शुरू करने का और ऐसे करने का, इसको बोलते हैं माइक्रो। एकदम ऐसा परफेक्ट आपका बनने नहीं वाला, तो बनाने में वेस्ट भी मत करो टाइम, ऐसे लिखोगे ना तो माइक्रो है। ठीक है, तो 1 माइक्रो वोल्ट क्या होता है, ten raise to minus six volt. अब ये बहुत छोटे वैल्यूज के लिए है, ये भी आपको fill in the blanks match the column में पूछ सकते हैं। लार्ज वैल्यूज में कैसा होगा, बड़े वैल्यूज, जैसे 1 किलो वोल्ट, 1 किलो वोल्ट कितना आता है, ten raise to three volt. Ten raise to three का मतलब क्या होता है, 1000। देखो ना, 1 के बाद तीन जीरो, 1 के बाद तीन जीरो, इसलिए टेन रेज टू थ्री। ठीक है, तो 1000 लिख सकते हो इसके जगह पे वोल्ट। किलो मतलब 1000 होता है, हमेशा याद रखना। 1 किलोग्राम मतलब 1000 ग्राम। ओके, तो 1 किलो वोल्ट कितना होगा, 1000 वोल्ट्स। लेकिन 1000 को शॉर्ट फॉर्म में लिखने का तरीका है टेन रेज टू थ्री, क्योंकि 1 के बाद कितने जीरोस हैं, 3, तो 1 के बाद तीन जीरो ऐसे लिखते हैं, zero raise to three. Zero raise to three की कोई वैल्यू नहीं होती, बस आपके समझने के लिए बोल रहा हूँ। ये टोटल क्या है, टेन रेज टू थ्री है, पूरा number ten raise to three. Okay, मेगावोल्ट क्या होता है? मेगा मतलब सिक्स, देखो माइक्रो मतलब माइनस सिक्स, मेगा मतलब प्लस सिक्स, खाली सिक्स, ओके। मिली मतलब माइनस थ्री, किलो मतलब प्लस थ्री, कुछ नहीं मतलब प्लस होता है ना ऊपर, ओके। तो बड़े वोल्टेजेस लिखने हैं तो ये, छोटे वोल्टेजेस लिखने हैं तो ये। फ्री इलेक्ट्रॉन्स मैंने आपको ऑलरेडी बताया, लेकिन चलो टेक्स्ट बुक में क्या दिया है पढ़ लेते हैं। Every atom of a metallic conductor, metallic याद है मैंने बोला था प्लास्टिक में नहीं होते, हैज वन और मोर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स। तो आपने अगर मेटल्स के बारे में पढ़ा है या एलिमेंट्स के बारे में पढ़ा है तो आपको पता है कि बीच में न्यूक्लियस होता है और बाजू में इलेक्ट्रॉन्स घूमते रहते हैं। तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स तो एकदम स्टैंडर्ड है, वो घूमते रहेंगे, लेकिन हर एक मेटल में कुछ इलेक्ट्रॉन ऐसे होते हैं जो फ्री होते हैं। फ्री मतलब वो मेटल के आसपास रहेंगे लेकिन अपने आप रैंडमली घूमते रहेंगे अपनी मर्जी से। क्लास में मस्ती करने वाला बच्चा, ठीक है, सारे लोग अपने बेंच पे ठीक से बैठे हैं, लेकिन एक मस्ती करने वाला बच्चा फ्री है, एकदम कहीं पे भी घूमते रहता है, लेकिन जैसे ही टीचर आई चुपचाप अपनी जगह पे बैठ जाता है, ठीक है। वैसे ही फ्री इलेक्ट्रॉन क्या है, हर एक मेटेलिक कंडक्टर में ऐसे बाहर जो होते हैं बैक बेंचर्स, पीछे वाले, वैसे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जिनको फ्री इलेक्ट्रॉन्स बोला जाता है। Has one और मोर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स, आउटर मोस्ट मतलब न्यूक्लियस बीच में है ना, उससे थोड़ा दूर, बैक बेंचर्स फ्रंट से थोड़ा दूर, which are very weakly bound to the nucleus. वो न्यूक्लियस से कनेक्टेड होते हैं लेकिन उनका बॉन्ड उतना स्ट्रांग नहीं होता, इसलिए वो फ्री में घूमते रहते हैं। फ्री घूमना मतलब पैसे से फ्री नहीं, फ्री मतलब उनके ऊपर कोई बंधन नहीं हो, आराम से घूम सकते हैं, किसी ने रस्सी बांध के नहीं रखी उनके ऊपर। These are called free electrons. Definition पूछेंगे नहीं, लेकिन डेफिनेशन समझना बहुत ईजी है। One और more outermost electrons which are very weakly bound to the nucleus, ठीक है, these are called free electrons. As shown in figure 3.3, these electrons can easily move from one part of the conductor to its other parts. अभी ये अगर कंडक्टर है तो कंडक्टर में मैंने आपको बताया हजारों लाखों करोड़ों एटम्स होंगे। ये तो एक एटम की बात हो रही है, हर एक एटम में वन और मोर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। हजारों करोड़ों एटम्स होंगे तो हजारों करोड़ों इलेक्ट्रॉन्स होंगे। एटम तो आप आंख से देख भी नहीं सकते ना, माइक्रोस्कोप लगेगा, माइक्रोस्कोप से भी ज्यादा पावर लगेगा, है ना। तो जब एक पूरा वायर होगा जिसमें हजारों करोड़ों एटम्स होंगे तो उसमें हजारों करोड़ों इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो वो हजारों करोड़ों इलेक्ट्रॉन्स यहां वहां घूमते रहेंगे, ठीक है। The negative charge of the electron also gets transferred as a result of the motion. अब ये इलेक्ट्रॉन्स अगर यहाँ वहां घूम रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन पे तो नेगेटिव चार्ज होता है, तो अगर वो घूम रहे हैं तो जो नेगेटिव चार्ज है वो भी उनके साथ घूमता रहेगा।
The free electrons in a conductor are the carriers of negative charge. फिर से सेम चीज रिपीट करी, पहले बोला नेगेटिव चार्ज, फिर बोला फ्री इलेक्ट्रॉन्स ये नेगेटिव चार्ज कैरी करते हैं। तो इसका करंट से क्या लेना देना? बिल्कुल लेना देना है। करंट कब फ्लो होता है? जब ये कंडक्टिंग वायर के यहाँ पे अगर आपने पोटेंशियल डिफरेंस लगा दिया, मतलब क्लास में टीचर आ गई तो घूमने वाले बच्चे कैसे चुपचाप लाइन में आ जाते हैं, वैसे ही जब आपने यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस लगा दिया, एक बैटरी लगा दिया यहाँ पे, तो ये इलेक्ट्रॉन्स लाइन में सीधे घूमने लग जाएँगे। और जैसे ये घूमने लग जाएँगे तो ये क्या करेंगे, इसके कारण करंट आ जाएगा। यहाँ पे दोनों ये वायर ही है सेम, लेकिन ये वायर में कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं लगाया था, तो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ वहां घूम रहे थे, टीचर नहीं आई थी अब तक। लेकिन जैसे ही टीचर आई या आपने यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस लगा दिया, ये समझ नहीं आता ना कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, प्लस माइनस का मतलब क्या है कि आपने यहाँ पे एक सेल या बैटरी कनेक्ट कर दी, तो इससे क्या हुआ, इससे ये इलेक्ट्रॉन मस्त एकदम लाइन में घूमने लगे। ये माइनस होता है, ये प्लस होता है ना बैटरी का, तो माइनस से प्लस इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होने लगे। और जो इलेक्ट्रिक करंट होता है ना, कन्वेंशनल इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन हमेशा हम इलेक्ट्रॉन की ऑपोजिट डायरेक्शन में लेते हैं। इलेक्ट्रॉन ऐसे जा रहे हैं ना, तो हम लोग इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन ऐसे लिखेंगे। अगर कभी आपको डायरेक्शन पूछा तो आपको देख के पता चल जाएगा, अरे इलेक्ट्रॉन इस तरफ लिया है तो करंट ऐसे जाएगा। देखकर मतलब वायर देख के नहीं समझता, हमको पता है इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं, पता है ना। देखो ऊपर मैंने बताया नेगेटिव चार्ज होता है इलेक्ट्रॉन में, और नेगेटिव चार्ज हमेशा किसके तरफ अट्रैक्ट होगा, पॉजिटिव की तरफ। तो नेगेटिव तो इधर होता है ना बैटरी में, आपके घर पे पेंसिल सेल होगा, रिमोट में चेक करो, इधर प्लस और इधर माइनस लिखा होगा, तो माइनस से इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएँगे, अट्रैक्ट होके प्लस के पास जाएँगे। और अगर इलेक्ट्रॉन ऐसे जाएँगे तो कन्वेंशनल इलेक्ट्रिक करंट कैसे जाएगा, उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में। ठीक है, ऐसे मत सोचो कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन सीधा यहाँ पे क्यों नहीं जा रहा, इसके थ्रू क्यों नहीं जा रहा। अरे बैटरी के अंदर इलेक्ट्रॉन नहीं है, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये तो वायर के अंदर है। ठीक है, तो वायर के जो इलेक्ट्रॉन्स है वो नेगेटिव से जाएँगे पॉजिटिव की तरफ, अट्रैक्ट होंगे वहाँ। आया समझ में? तो यही चीजें यहाँ पे उन्होंने एक्सप्लेन करी। ठीक है, पहले वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स थे, मस्त घूम रहे थे, टीचर आई, टीचर मतलब पोटेंशियल डिफरेंस लगा दिया, पोटेंशियल डिफरेंस जैसे ही लगाया तो इलेक्ट्रॉन सारे लाइन में आने लगे। कहाँ से, नेगेटिव से पॉजिटिव, और जब वो नेगेटिव से पॉजिटिव आए तो करंट गया ऐसे उल्टे डायरेक्शन। डन। आपको इसमें ना करंट का डायरेक्शन दिया भी नहीं है, सिर्फ यहाँ पे लिख दिया है direction of conventional electric current. Conventional electric current देखो ऐसे जा रहा है, ये डायरेक्शन में जा रहा है। ठीक है, अब हमने देख लिया कि इलेक्ट्रिक करंट कैसे जनरेट होता है। ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस लगा दिया कंडक्टर के ऊपर आपने, तो इलेक्ट्रॉन्स घूमने लगते हैं एकदम लाइन में, और उसके कारण इलेक्ट्रिक करंट आता है। तो इलेक्ट्रिक करंट का यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है, electric current is the flow of electrons through a conductor. उसका डेफिनेशन आपको दिया हुआ है। एक इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, it is nothing but the flow of electrons through a conductor.
और उसको डिनोट कैसे करते हैं, उसके लिए लेटर यूज करते हैं आई। आपको ऐसे लग रहा होगा यार चुपचाप सी ले लेते हैं, चुपचाप ई ले लेते हैं, कितना ईजी होता है, लेकिन ना ये सिंबल सालों से यूज किए जा रहे हैं, तो आपको हमेशा करंट को आई से ही डिनोट करना पड़ेगा। आप आपकी मर्जी से उसको ई सी या सी नहीं लिख सकते, ठीक है। जैसे चार्ज था, चार्ज को मैंने बोला ना कि क्यू ही लिखना पड़ेगा, आप आपकी मर्जी से चार्ज को सी नहीं लिख सकते, तो सब कुछ सी होते जाएगा ना, कंफ्यूजन हो जाएगा, ठीक है। Quantitatively current I is defined as the charge passing through a conductor in unit time. जब भी आपको कुछ चीजें डिफाइन करनी होती है तो आप यूनिट में डिफाइन करते हो, वन में, ठीक है। एक मिनट आप अभी स्पीड मेजर करते हो तो आप कैसे मेजर करते हो, किलोमीटर पर आवर ना, पर आवर का मतलब क्या, एक घंटे में। आप बोलेंगे अरे लैम्बोर्गिनी की स्पीड 200 किलोमीटर पर आवर है, ऐसा बोलेंगे, लैम्बोर्गिनी की स्पीड 200, स्पीड 200 बोल रहे हैं, उसका मतलब क्या है? मोस्ट ऑफ द टाइम्स आप मतलब इसका ये होता है कि 200 किलोमीटर पर आवर एक घंटे में, 1 यूनिट आवर में, यूनिट का मतलब 1 होता है, तो 1 यूनिट आवर में वो 200 किलोमीटर कवर करती है, इसलिए उसकी स्पीड होती है 200 किलोमीटर पर आवर। वैसे ही करंट क्या होता है, charge passing through a conductor in unit time, ठीक है। तो चार्ज पासिंग, चार्ज का मतलब क्यू और टाइम जो होता है वो हम टी से डिनोट करते हैं, तो करंट क्या आएगा, क्यू अपॉन टी, ठीक है। तो करंट का फॉर्मूला आपको समझ गया क्या है, आई का formula is Q upon T. Q का यूनिट क्या होता है, क्यू का यूनिट होता है कूलम, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। कूलम्ब बोलना है तो बोल लो, बोलने में कुछ मार्क्स नहीं कटने वाले हैं। Current is expressed in amperes. आपका जो मोबाइल चार्जर है ना, एक बार मोबाइल चार्जर निकाल के देखो, उसके ऊपर कुछ छोटी छोटे ऐसे राइटिंग लिखी होगी, उसमें आपको दिखेगा वी ए, ठीक है। अच्छे से देखो निकाल के, आप मोबाइल तो यूज कर ही रहे हैं, उसके चार्जर पे आप एक बार टेक्स्ट देख लो तो आपको समझ में आएगा। जो वी है वो वोल्टेज है, पोटेंशियल डिफरेंस। जो ए दिया हुआ है, इनपुट आउटपुट दोनों जगह ए होगा, वो है एम्पियर। तो करंट हम किस में मेजर करते हैं, एम्पियर। क्यों भाई एम्पियर क्यों, ऐसे रैंडम नाम क्यों दे दिया, पांडे क्यों नहीं दिया? क्योंकि यार एक बंदा था फ्रेंच मैथमेटिशियन जिसने बहुत एक्सपेरिमेंट्स करके इलेक्ट्रिसिटी के बारे में हमको बहुत कुछ बताया, तो उसको बोला यार तूने इतनी मेहनत करी है तो चल करंट का यूनिट जो है हम तेरे नाम पे कर देते हैं, ठीक है। तो उसने जो अपना नाम है एम्पियर था, तो उसके नाम पे हमने करंट का नाम दे दिया। करंट के यूनिट्स हमेशा हम एम्पियर में मेजर करते हैं। The charge of one electron is 1.6 into ten raise to minus nineteen coulombs. ये यार बाय हार्ट ही करना पड़ेगा क्योंकि इसका कहीं पे यूज नहीं होने वाला आपके सिलेबस में, अभी आगे जाके यूज होगा। चार्ज ऑफ वन इलेक्ट्रॉन कितना है, चार्ज हमेशा हम कूलम्स में मेजर करते हैं, और एक इलेक्ट्रॉन पे कितना होता है 1.6 into ten raise to minus nineteen. वो मेजर करके निकाला गया है, इसमें कॉन्सेप्ट नहीं है, ये मेजर करके निकाला है और आपको याद रखना है, ठीक है।
अभी जैसे यूनिट डिफाइन किया, हमको क्या मेजर करने मजा आता है? Lawsofmotion, work and energy, सब जगह मैंने आपको बताया हम क्या मेजर करेंगे कि 1 एम्पियर कब होता है। तो हमको पता है कि करंट का फॉर्मूला है Q अपॉन T। तो अगर मुझे 1 कूलम का चार्ज 1 सेकेंड के लिए मैंने फ्लो करवाया कंडक्टर से, तो 1 अपॉन 1 क्या आ जाएगा? 1 अपॉन 1 आ जाएगा 1, और ये कूलम अपॉन सेकेंड को हम लोग नया नाम देते हैं एम्पियर, क्योंकि ये करंट है ना। तो अगर मुझे करंट का यूनिट निकालना है तो कैसे आएगा, देखो Q के जगह पे आ गया 1 कूलम और T के जगह पे आ गया 1 सेकेंड। 1 अपॉन 1 क्या आएगा? 1 अपॉन 1 आ जाएगा 1, और एक कूलम अपॉन सेकेंड को नाम दे दिया एम्पियर। ओके, तो 1 एम्पियर का करंट कब आएगा? It's said to flow in a conductor if 1 coulomb charge flows through it every second. अगर एक सेकेंड में 1 कूलम चार्ज जा रहा है तो हम बोलेंगे अरे भाई 1 एम्पियर का करंट जा रहा है। ओके, अगेन जब बहुत छोटी वैल्यूज आपको एक्सप्रेस करनी है करंट की, जो आपकी बैटरी कार्स होती है या रिमोट होते हैं टीवी के, उसमें बहुत ही कम करंट लगता है। इसलिए तो इतना छोटा सा सेल आप रिमोट में लगाते हो, वो छः-छः महीने एक-एक साल चल जाता है। क्यों चलता है? बिकॉज उसको ज्यादा करंट नहीं चाहिए होता। जैसे फ्रिज है, फ्रिज या गीजर है या एसी है, उसको बहुत करंट चाहिए, इसलिए आप वो सेल से नहीं ऑपरेट करते हैं ना। पर जो रिमोट्स होते हैं उसमें बहुत कम वैल्यूज यूज होती है, तो जो कम वैल्यू होती है मिली एम्पियर, खाली एम्पियर नहीं, उससे और छोटा milli ampere, micro ampere. Milli का मतलब क्या? Ten raise to minus three, और माइक्रो का मतलब ten raise to minus six. तो अगर मुझे 1 मिली एम्पियर निकालना है तो इट इज मिली के जगह पे लिख दूंगा ten raise to minus three, 1 micro ampere निकालना है तो माइक्रो के जगह पे लिख दूंगा ten raise to minus six. Voltage में भी सेम था, देख लो यहाँ पे मिली वोल्ट है तो मिली के जगह पे ten raise to minus three, micro volt था माइक्रो के जगह पे ten raise to minus six, दिख रहा है 1 माइक्रो वोल्ट, 1 माइक्रो के जगह पे लिख दिया ten raise to minus six, volt के जगह पे वोल्ट। ठीक है, तो हमारा ये पार्ट भी हो गया यहाँ पे खत्म। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, एक ही क्वेश्चन है, चलो एक क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। अ करंट ऑफ 0.4 ए, ए का मतलब क्या भाई? एम्पियर। आप एम्पियर का शॉर्ट फॉर्म कैपिटल ए लिखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लिख सकते हैं। जैसे 1 कूलम, पूरा कूलम नहीं लिखते हैं, खाली सी लिखते हैं। सेकंड को कैसे स्मॉल एस लिख दिया, वैसे ही एम्पियर को आप ए लिख सकते हैं। कितने लोग तो इसको एम्प्स ही बोलते हैं। अरे कितना करंट लगेगा? 4 एम्प्स। एम्प्स मतलब एम्पियर्स। ओके, इसका मतलब ये नहीं कि ये बंदे का निकनेम एम्प्स था, इसको भी लोग ए करके नहीं बुलाते थे, लेकिन अभी हम लोगों ने इसको बार बार लिखना है तो एम्पियर को आप ए लिख सकते हो। A current of 0.4 ampere flows through a conductor for 5 minutes. देखो भाई मिनट्स आया है, हम जब करंट निकाल रहे थे एम्पियर में तो यूनिट्स क्या लेते थे? सेकेंड्स। तो फर्स्ट हिंट आपको यहाँ पे मिल गई कि टाइम जो है उसको हमको सेकेंड्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा। How much charge would have passed through the conductor?
करंट, टाइम और चार्ज, तीन चीजें। करंट मतलब आई, टाइम टी और चार्ज क्यू, ये तीनों को लिंक करता हुआ कौन सा फॉर्मूला आपको पता है? आपको पता है कि I is equal to Q upon T। क्यों पता है? क्योंकि आप ध्यान दे रहे थे, देखो यहाँ पे ध्यान दिया तो देखा होगा I is equal to Q upon T। मुझे इसमें क्या निकालना है? मुझे Q निकालना है, चार्ज ना, चार्ज को Q से डिनोट करते हैं। तो अगर मुझे Q निकालना है तो T को यहाँ फेंक दो, T यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, वहां जाके मल्टीप्लाई होगा, तो मुझे क्या मिलेगा? Q equal to I T। ठीक है, तो Q का फॉर्मूला क्या हो गया? I T। तो मैं Q का फॉर्मूला इजीली लिख सकता हूं I into T। I into T मतलब I T ना, लेकिन I तो एम्पियर्स में दिया हुआ है, तो I के जगह पे पॉइंट फोर एम्पियर डाल दिया। टाइम के जगह पे आप फाइव मिनट्स नहीं लिख सकते, सेकेंड्स में लिखना पड़ेगा। क्यों? बिकॉज हम लोग जब यूनिट डिफाइन कर रहे थे तो टाइम को सेकेंड्स में लिया था, तो फाइव मिनट को हम लोग कन्वर्ट करेंगे सेकेंड्स में, तो वन मिनट सिक्सटी सेकेंड होता है, तो फाइव मिनट्स कितना होगा? Five into sixty which is three hundred seconds. तो टी के जगह पे यहाँ पे डाल देंगे थ्री हंड्रेड सेकेंड्स। ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो डेसिमल गया जीरो के साथ, फोर इंटू थर्टी आ जाएगा वन ट्वेंटी, और यूनिट क्या आएगा? चार्ज का यूनिट आ जाएगा कूलम्स। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं therefore charge passing through the conductor is one twenty coulombs. आप सोच रहे होंगे कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इसमें ये है, ये है इंपॉर्टेंट नो डाउट, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है ये वाला, जब आपने मिनट से सेकंड में कन्वर्ट किया। ओके, मेन प्रॉब्लम क्वेश्चंस में क्या आती है कि बच्चों को समझ नहीं आता कि किसको कन्वर्ट करना है किसको नहीं करना। क्यों कन्वर्ट किया हमने? क्योंकि हमने जब एम्पियर डिफाइन किया था ना, तो वो वन कूलम और वन सेकेंड से डिफाइन किया था। तो अगर टाइम सेकेंड में होगा तो ही हम लोग एम्पियर ला सकते हैं। तो देखो यहाँ पे एम्पियर दिया हुआ है ना, मतलब क्या है कि टी का यूनिट सेकेंड में आने वाला है, तो मिनट दिया है नहीं चलेगा, सेकेंड में कन्वर्ट करेंगे तो ही कर सकते हैं। ओके, बाकी फॉर्मूला तो काफी ईजी था, आई का फॉर्मूला था क्यू अपॉन टी, तो क्यू का फॉर्मूला हो गया आई इंटू टी, है ना। मैंने आपको बताया ना यहाँ पे करके क्यू का फॉर्मूला क्या आएगा, ये टी उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पे ये सॉल्ड एग्जाम्पल जो है हमारा हो गया खत्म। आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। हमने काफ़ी कॉन्सेप्ट्स किए हैं आज। इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है वो देख लिया हमने। मैंने आपको बताया कि इलेक्ट्रिक करंट जब चार्ज फ्लो होता है एक कंडक्टर के थ्रू, वो कंडक्टर के थ्रू जब चार्ज फ्लो होता है तो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करने लगते हैं यहाँ से, और उसको हम लोग बोलते हैं, उसके कारण जो फ्लो आता है वायर में उसको बोलते हैं electric current. Okay, electric current is the flow of electrons through a conductor. फिर और हमने क्या किया, हमने देखा कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, और फ्री इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर जब पोटेंशियल डिफरेंस एक सेल लगा दिया या बैटरी लगा दिया तो इलेक्ट्रॉन्स कैसे लाइन पे आ जाते हैं, जैसे बैक बेंचर्स लाइन पे आ जाते हैं टीचर आने के बाद। फ्री इलेक्ट्रॉन्स मैंने आपको समझाया था। मिली वोल्ट, माइक्रो वोल्ट क्या होता है, किलो वोल्ट, मेगा वोल्ट क्या होता है बताया। ये बंदे का इंपॉर्टेंस बताया कि भाई इसने बहुत काम किया था इसलिए इसके नाम पे पोटेंशियल डिफरेंस का यूनिट बना दिया वोल्ट।
पोटेंशियल डिफरेंस आपको एक्सप्लेन किया। फिर ये पानी का लेवल जो है ये कैसे चेंज होगा, उसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल बोलते हैं। इलेक्ट्रिसिटी कहाँ कहाँ यूज होती है, ये सब कुछ आज हमने ये लेक्चर में किया। तो page 30, page 31 and page 32 and page 33 ये हमारा पूरा खत्म हो गया है। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसके आगे के कॉन्सेप्ट्स करेंगे। अभी तक का जो हमने किया एकदम अच्छे से रिवाइज करो ताकि आपके दिमाग में ये सारे कॉन्सेप्ट्स अच्छे से बैठ जाए। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Current Electricity अच्छे से समझ में आ जाए। ये बहुत ही ज़्यादा ईजी चैप्टर है, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आती है कि ये आप अच्छे से समझते नहीं है तो आपको ज़िंदगी भर Current Electricity हार्ड लगेगा। ज़िंदगी भर मतलब इंजीनियरिंग तक, जब तक आप Current Electricity करेंगे तब तक आपको डिफिकल्ट लगता रहेगा। लेकिन एक बार इसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपने समझ लिए तो ये चैप्टर काफ़ी ईजी और काफ़ी स्कोरिंग हो जाएगा। ठीक है, और क्या पता आपने अच्छा काम किया तो आपका भी फोटो यहाँ पे आ जाएगा। मस्तीखोर बच्चे क्या करेंगे, अपना फोटो काट के इधर चिपका देंगे और बोल देंगे सर हमारा फोटो तो ऐसे ही आ गया। फिर यूनिट का नाम भी दे देना, पांडे के जगह पे पांडा, है ना, वो सब मत करो। नीचे सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन आए और आपको ऐसे ही अच्छे वीडियोस मिलते रहें। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.